मैं विष्णु शर्मा आप सभी का आपके ही अपने चैनल vishnu ATP में हार्दिक स्वागत करता हूं। आज मैं लेकर आया हूं इंपॉर्टेंट इंग्लिश सेंटेंसेस। यहाँ पे आपको बहुत सारे इंपॉर्टेंट सेंटेंसेस मिलने वाले हैं जो आपके बहुत ज़्यादा यूज़फुल होने वाले हैं आप लोगों के लिए, क्योंकि ये सब सेंटेंस हम बोलते रहते हैं, लेकिन इसे हम इंग्लिश में कैसे बोलना है वो भी पूरे समझ लीजिए ग्रामर के साथ और हर चीज़ सिखाते हुए आपको बताने वाला। ऐसे नहीं कि पढ़ दिए, पढ़ने के लिए तो बहुत सारा आपको मिल जाएगा, बुक्स अवेलेबल है, नेट पे बहुत सारा चीज़ मिल जाता है, लेकिन इसे हमें समझना होता है कि आखिर ऐसा क्यों लिखा गया, क्या कारण है। तो बहुत सारी चीज़ें समझाते हुए आज का हम, आज की जो क्लास है उसे हम कंप्लीट करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला सेंटेंस देखते हैं कौन सा है, पसंद आने प्लीज़ लाइक करेंगे। पहला है राम फुटबॉल खेलता है। आप किसी को बोल सकते हैं फुटबॉल खेलता है, हॉकी खेलता है, जो भी खेलता है, आपको ऐसे बोलना है तो आप बोलोगे राम प्लेज फुटबॉल। अब बहुत से लोगों का सवाल होगा प्ले यानी खेलना होता है सर, एस क्यों लगा है? क्योंकि जिन्हें ग्रामर पता है, मतलब टेंस पता है, उन्हें पता है कि प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में एस या ई एस का होता है यदि कोई ही, सी, इट या किसी का नेम है। और यही होता है कि मैं फुटबॉल खेलता हूँ तो यहाँ पे होता आई प्ले, क्या हो जाता आई प्ले फुटबॉल, बस यहाँ पे प्लेस नहीं होता, तो यू प्ले, वी प्ले ऐसे होगा। लेकिन राम, ही, सी, इट है तो एस या ई एस लगता है, तो इसलिए वाई के साथ एस लगता है। तो Ram plays football, Ram football खेलता है। आगे देखिए, रवि के पास दस पेन है, यानी दस पेन है, तो रवि हैज़ टेन पेन्स। अब यहाँ पे देखिए किसी के पास कुछ चीज़ है तो हम हैज़ का यूज़ करते हैं, हैव या फिर हैज़, ठीक है। तो यहाँ पर हैव का भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन कब, सब्जेक्ट यदि ही, सी, इट या रवि ना हो या नेम ना हो, आई हो, मेरे पास दस रुपये है तो हम हैव का यूज़ कर सकते हैं। यू हो, यू हैव टेन रुपीज़, तुम्हारे पास दस रुपये है, या फिर वी हैव, हमारे पास दस रुपये है, तो हम आई, यू, वी, दे के साथ हैव का यूज़ करते हैं, पास है या है के लिए। और ही, सी, इट और नेम के साथ हम हैज़ का यूज़ करते हैं। तो हैव या हैज़ का मतलब किसी के पास कुछ चीज़ होना या है। क्लियर हो गया यहाँ तक के? आगे बढ़ते हैं। अपनी कमीज उतार दो, टेक ऑफ योर शर्ट, ठीक है, यहाँ पे कोई ग्रामर वाली बात नहीं, टेक ऑफ यानी उतार दो, योर शर्ट यानी तुम्हारी कमीज उतार दो। अपने जूते निकाल दो, यहाँ पर भी देखिए टेक ऑफ योर शूज, तो यहाँ पे देखिए टेक ऑफ का मतलब होता है निकालना। ये मेरी किताबें हैं, दीज आर माई बुक्स। अब बोलेंगे sir this is my book क्यों नहीं बोल रहे हैं, क्योंकि ये है ना बहुत सारी चीज़ मेरी किताबें, किताबें देखिए यहाँ पे किताबें, बहुत सारी किताबें हैं, इसलिए हम दीज आर का यूज़ करते हैं। यदि एक किताब होती ये मेरी किताब है ऐसे बोलता, तो हम सिंपली क्या कर देते ऐसे दिस इज माई बुक ऐसे लिख देते, ये मेरी किताबें, इसलिए हम दीज के साथ आर लगता है और दिस के साथ इज लगता है। ये सिंगुलर है एक चीज़ के लिए और ये प्लूरल है, दीज आर बहुत सारी चीज़ें हैं मेरे पास, तो हम दीज आर का यूज़ करते हैं। क्लियर हो गया यहाँ तक के? आगे बढ़ते हैं। यह तुम्हारा प्यार है, दिस इज योर लव, बहुत ही ईजी है। दिस इज यानी ये है, योर यानी तुम्हारा, लव यानी प्यार, ये तुम्हारा प्यार है, ठीक है। इसे थोड़ा सा छोटा कर लेता हूँ, आगे देखते हैं। उसके बाद यह कमीज फटी हुई है, दिस शर्ट इज टॉर्न, ठीक है, टोर्न यानी होता है फटा हुआ ना। ये किसका है, जब हम टेर पढ़ते हैं ना, टीयर लिखा होता है स्पेलिंग सेम है, टीयर और टेर, टीयर यानी आंसू, टेर यानी फटा हुआ ना, उसी का पास्ट टेंस है टोर्न, ठीक है, टॉर्न यानी होता है फटा हुआ होना। तो यही है दिस शर्ट इज टॉर्न, या शर्ट या कमीज फटी हुई है। अब जो भी चीज़ फटी हुई है तो आप वहाँ पे टॉर्न का यूज़ कर लेंगे। मेरे कोट को पहन के देखो, try my coat on, coat on, ठीक है, कोट ऑन यानी कपड़े पहन, कोट ऑन का यूज़ कर रहे हैं सिंपली। हमें नहीं खेलना है, we have not to play. अब यहाँ बोलेंगे सर हैव यानी तो किसी के पास कुछ चीज़ होता है, लेकिन वो कब है, जब हम, अ, टेंस का यूज़ नहीं करते, मतलब कि वहाँ पे कोई वर्ब नहीं रहता है। यहाँ पे तो वर्ब है ना, खेलना कूदना कोई काम है, तो वहाँ पे हैव के साथ यहाँ पे आप देखेंगे नॉट का यूज़ है निगेटिव सेंटेंस, तो प्ले का फर्स्ट फॉर्म ही आया है। तो आप यहाँ पे देखेंगे वी हैव नॉट प्ले, हमें नहीं खेल, खेलना है, तो ये आपका है प्रेजेंट परफेक्ट टेंस का निगेटिव सेंटेंस। क्लियर हो गया, इसलिए यहाँ पे थर्ड फॉर्म का यूज़ नहीं किया है, फर्स्ट फॉर्म का यूज़ होगा, प्ले प्लेड प्लेड। हम रात में पढ़ते हैं, तो वी स्टडी एट नाइट, बस हो गया, कुछ नहीं। स्टडी पढ़ना तो बहुत से लोग रीड बोलते हैं, लेकिन रीड यानी जो पढ़ने, पुस्तक पढ़ना ये रीड होता है, लेकिन पढ़ाई करना वाला पढ़ने के लिए हम स्टडी का यूज़ करते हैं। क्लियर हो गया, एट नाइट यानी रात में। हम टैक्सी कर लेंगे, we will hire a taxi. तो यहाँ पे आप देखिए हायर, हायर करना यानी, अ, टैक्सी को हम बोलते हैं ना रेंट पे लेना, रेंट मतलब पैसे में पैसा चुकाना उसके लिए, तो उसे हायर करना बोलते हैं, उसके लिए पैसे पेड करना तो हायर करना बोलते हैं। मैं क्या काम करवाता हूँ, what do I get done, इसका हम यूज़ नहीं करते, मैं क्या करवाता हूँ ऐसे तो कुछ नहीं है, what do I get done. आज कौन सा दिन है, what is the day today. उस दिन क्या था, what was it on that day. ये भी सिंपल है, इसमें कोई ग्रामर वाली बात नहीं। व्हाट वाज क्या था, इट ऑन दैट डे उस दिन। क्या हुआ तुम्हें, व्हाट्स रॉन्ग विथ यू। तो रॉन्ग यानी वैसे तो गलत होता है, क्या तुम्हारे साथ क्या गलत हुआ, लेकिन हम नॉर्मली तुम्हें क्या हो गया तो हम ऐसे बोलते हैं व्हाट्स रॉन्ग विथ यू, ये यूज़ करते हैं हम, तो इसे आप ध्यान में रखेंगे। आप कहाँ जा रहे हो, वेयर, सॉरी आप कहाँ, कहाँ जा रहे थे, वेयर वर यू गोइंग। तो यहाँ पे आप देखिए वर का यूज़ हुआ है क्योंकि पास्ट टेंस है, आप यू के साथ वर लगता है। यही होता कि आप कहाँ जा रहे हो तो वेयर आर यू गोइंग, तो यहाँ पे आर हो जाता, वेयर आर यू गोइंग ऐसे, ठीक है। और थे है तो वर का यूज़ हो रहा है। ये सब्जेक्ट के ऊपर डिपेंड करता है क्योंकि आपके लिए ना प्रेजेंट में आर लगता है, यू के साथ आर, और पास्ट में यू के साथ वर लगता है। यही होता मैं कहाँ जा रहा हूँ, मान लो ऐसे होता तो वहाँ पे क्या हो जाता, आई एम है ना, वहाँ पे क्या हो जाता, where, where am I going, ऐसे हो जाता वो।
कौन कौन नहीं जाते हैं, व्हाट ऑल डोंट गो, इसका कोई खास हम यूज़ नहीं करते हैं। आगे बढ़ते हैं, आ, ठीक है। किसने तुम्हें देखा था, हु हैड सीन यू, देखा था, तो यहाँ पे आप देख रहे हैं इंट्रोगेटिव बना हुआ है, तो यहाँ पर भी देखा था, खाया था, पिया था, लिया था, तो ये प्रेजेंट, अ, पास्ट परफेक्ट टेंस जो कि था के साथ हुआ है, तो हम हैड का यूज़ करते हैं। और देखने को सी बोलते हैं, लेकिन उसका थर्ड फॉर्म होता है सीन, तो ये होता है आपका सी, सॉ और थर्ड फॉर्म सीन, तो हम थर्ड फॉर्म का यूज़ करते हैं, ठीक है, जब परफेक्ट टेंस आता है तो। उसके आगे देखिए, आ, तुम्हें चोट किसने पहुंचाई, हु हर्ट यू, हर्ट यानी दुख पहुंचाना, चोट पहुंचाना, हर्ट चोट, तो यही होता है हु हर्ट यू, तुम्हें किसने चोट पहुंचाई या तुम्हें किसने दुख दिया, चोट लगा, चोट लगा, ये सब में आप यूज़ कर सकते हैं। या किसने तुम्हें दुखी किया तो हु हर्ट यू, ये भी आप यूज़ कर सकते हैं। आप किसे प्यार करते हो, हुम, हुम यानी किसे, डू यू लव, किसे प्यार करते हो, तो ये प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस का सेंटेंस है, लेकिन ये इंट्रोगेटिव है तो हम वहाँ पे डू या डस का यूज़ करते हैं, लेकिन क्योंकि सब्जेक्ट यू है तो हम यहाँ पे डू का यूज़ कर रहे हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, और यहीं पे ही होता तो हम डस का यूज़ करते हैं। तुम क्यों रो रहे हो, वाई आर यू क्राइंग। इसी प्रकार से तुम क्यों खा रहे हो, वाई आर यू ईटिंग। तुम क्यों नाच रहे हो, वाई आर यू डांसिंग। तुम क्यों गा रहे हो, वाई आर यू सिंगिंग। ऐसे आप बहुत सारे सेंटेंस बना सकते हैं। ये आपका, अ, प्रेजेंट, अ, अ, प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस का सेंटेंस है, लेकिन इंट्रोगेटिव बन गया है, रहा हो, रही हो। तुम खड़े क्यों हो, वाई आर यू स्टैंडिंग। देखिए बिल्कुल वैसे ही जैसे अभी वो बताया था। मैं सोचने क्यों दूं, why do I let thing, let यानी कुछ चीज़ करने देना, तो वही why do I let thing. कान खोलकर सुन लो, you better listen up, you better listen up. बहुत सारे ऐसे वाक्य होते हैं जिसका वर्ड टू वर्ड हम ट्रांसलेट नहीं करते, इसे ऐसे ही बोला जाता है। क्या सीता वहाँ बैठी, डिड सीता सिट देयर, तो ये इंट्रोगेटिव बना रहे हैं तो हम पास्ट टेंस में, इंट्रो, इंडेफिनिट टेंस में, तो हम वहाँ पे डिड का यूज़ करते हैं, ठीक है। तो डिड क्वेश्चन बना रहे हैं, did Sita sit there, there यानी वहाँ, बैठी के लिए हमने सिट का यूज़ किया है। आगे बढ़ते हैं, किसी को गाली मत दो, डोंट अब्यूज़ एनीबडी। तो यहाँ पे आपको दिख रहा है अब्यूज़, अब्यूज़ यानी किसी को गाली देने को हम अब्यूज़ करना बोलते हैं, तो डोंट यानी मत करो। कुर्सी को घसीटो मत, डोंट ड्रैग द चेयर। तो यहाँ पे आपको ड्रैग दिख रहा है, ड्रैग यानी होता है घसीटना, तो डोंट यानी मत करो कुछ चीज़, तो हम डोंट का यूज़ करते हैं, डोंट ड्रैग द चेयर। उसे ये मत करने दो, don't let him do this. Let him यानी कुछ चीज़ करने देना, आपको बताया था, डोंट यानी मत करने दो, don't let him do this, do यानी करना। उसके चक्कर में मत पड़ो, don't rely on him, don't rely on him.
काम से जी मत चुराओ, don't shirk the work, don't shirk the work, ये शर्क ऐसे पढ़ते हैं, जी चुराने को शर्क बोलते हैं। बिल्कुल चिंता मत करो, don't worry at all, at all यानी बिल्कुल के लिए हम एट ऑल का यूज करते हैं। डोंट वरी यानी फिक्र मत करो, चिंता मत करो। उसके पास कंप्यूटर है, तो मैंने बताया ना किसी के पास कुछ चीज़ है तो हैव या हैज़ का यूज़ करते हैं, लेकिन यदि ही सी इट है तो हम ही के साथ हैज़ लगाएंगे। देखिए ही हैज़ अ कंप्यूटर। अब यहीं पे होता है कि मेरे पास कंप्यूटर है तो हम यहाँ पे क्या लिखते हैं, आई हैव अ कंप्यूटर। तुम्हारे पास कंप्यूटर है तो हम यहाँ पे क्या कर देते हैं, यू हैव अ कंप्यूटर, ठीक है। हमारे पास कंप्यूटर है तो वी हैव अ कंप्यूटर, लेकिन उसके पास है, लड़की है तो शी हैज़, लड़का है तो ही हैज़, रामू के पास कंप्यूटर है तो रामू हैज़, तो उनके साथ हैज़ का यूज़ होता है और इसके ये सबके साथ हैव का यूज़ होता है। उसके सिर में दर्द है, ही हैज़ अ हेडेक, ठीक है। हेडेक का मतलब होता है एक, एक का यूज़ होता है दर्द, हेडेक यानी सर में दर्द है, ठीक है। तो किसी चीज़ में दर्द वहाँ पे एक एक लगा दो आप तो उसका दर्द का नाम हो जाता है हेडेक, सिर में दर्द है। वो पंद्रह साल का हो गया है, he has turn fifteen. Turn, turn यानी वैसे तो टर्न यानी मुड़ना बदलना होता है, लेकिन हम इतने साल का हो गया, हम टर्न यानी पंद्रह साल का हो गया, इस प्रकार का यूज़ करते हैं। उसे बुखार है, he is suffering from fever, ये तो आप एप्लीकेशन वगैरह में लगते हैं। सफरिंग यानी होता है ग्रसित है, पीड़ित है, दुखी है, ऐसे यूज़ करते हैं। लेकिन नॉर्मली उसे बुखार है, he is suffering from fever. वो शायद ही कभी घूमता है, ही सेल्डम वॉक्स, सेल्डम शायद हम सेल्डम को यूज़ करते हैं, वॉक्स घूमता है, ता है ती है तो ऐसे ही एस लगाते हैं, इसलिए वॉक्स। उसकी नाक बह रही है, his nose is running, running, ठीक है, नाक बहने को हम रनिंग, नोज इज रनिंग बोलते हैं। अब नौ नाक दौड़ रही है ऐसे यूज़ नहीं होगा, लेकिन बह रही है के लिए हम, अ, फ्लोइंग ऐसे यूज़ नहीं करेंगे, हम यही यूज़ करते हैं जो बोलते हैं अंग्रेज लोग, वही हमें बोलना है वैसे ही। कितने घमंडी हो आप, how arrogant you are, arrogant, arrogant यानी होता है घमंडी, हाउ यानी कितना है ना, यू आर यानी आप हो। कितने दिन लगेंगे, how long will it take, यानी कितने दिन ये लेगा, कितने दिन लगेंगे, तो हम ऐसे यूज करते हैं how long will it take. मैं आपको खिला रहा हूँ, आई एम फीडिंग हिम, मैं आपको खिला रहा हूँ, आई एम फीडिंग यू आएगा, क्योंकि आपको लिखा है ना तो आई एम फीडिंग यू आएगा। और उसको खिला रहा हूँ, मैं उसे खिला रहा हूँ तो हिम आएगा, और वही लड़की होती तो आई एम फीडिंग हर हो जाता। तो यहाँ पे ये मिस्टेक है, मैं आपको है तो you, I am feeding you ऐसे आ जाएगा। फीडिंग यानी किसी को भोजन कराना। मुझे नींद आ रही है, I am feeling sleepy, I am feeling sleepy.
मैं बहुत आभारी हूँ, I am highly oblige, ठीक है, हम बोलते हैं ना कि ओ, ये क्या होता है आपका ऑब्लाइज्ड, तो ये जी ई का स, ए, ज ऐसे पढ़ते हैं, ऑब्लाइज्ड ऐसे यूज होगा। बहुत आभारी हूँ तो हाईली ऐसे यूज़ करते हैं। मुझे सिर दर्द हो रहा था, I had a headache. अब देखिए यहाँ पे आपको हैड का यूज़ हुआ है क्योंकि हो रहा था लिखा हुआ है, लेकिन मुझे सिर दर्द हो रहा था, लेकिन आपके पास्ट कंटिन्यूअस टेंस में आपको नहीं बनाना है, ये केवल बोलने के लिए हम ऐसे बोलते हैं। लेकिन हम जब बोलेंगे मुझे सिर दर्द था, हो रहा था, तो हम आई हैड अ हेडेक यानी मुझे सिर दर्द था ऐसे होगा, ठीक है, मुझे सिर दर्द था ऐसे हो रहा था। तो यहाँ पर तो आपको पास्ट कंटिन्यूअस टेंस का सेंटेंस बनाना पड़ जाएगा कि क्या लगाते हैं यहाँ पे कि आई वॉज, है ना। अब यहाँ पे ऐसे थोड़ी बोलते हैं कि आई वॉज अ हेडेकिंग, ऐसे नहीं होता, इसलिए हम यहाँ पे आई हैड अ हेडेक, मुझे सिर दर्द था, कुछ चीज़ था, तो हम यहाँ पे हैड का यूज़ करते हैं, जैसे आपको बताया था ना उसी प्रकार से। लेकिन बोलते समय ऐसे बोल देते हैं, लेकिन इंग्लिश में हमें ऐसे बोलना है, मुझे ये करवाना है, I have to get it done, have to कुछ चीज़ करना है तो आप हैव टू का यूज़ करते हैं। मुझे ये चीज़ करना है, करवाना है, करना है। मुझे कुछ चीज़ करना था या करना पड़ा तो हम वहाँ पे हैड टू का यूज़ करते हैं। मुझे कुछ चीज़ करना होगा या करना पड़ेगा तो हम वहाँ पे विल हैव टू का यूज़ करते हैं। तो इस प्रकार से सेंटेंसेस बदलते जाते हैं। मैं दिल्ली में रहता हूँ, I live in Delhi, I live in Delhi. मैं तुमसे कभी नहीं मिला, I never met me, sorry I never met you, met यानी मिला, मीट का सेकंड फॉर्म मेट, मिला क्योंकि पास्ट टेंस है, नेवर यानी कभी नहीं, तो हम नेवर का यूज़ करते हैं, नो यानी नहीं, नेवर यानी कभी नहीं। मैं उसे घर भेज देता हूँ, आई सेंड हिम होम, ये इजी है। मुझे उसकी याद आ रही थी, आई वॉज मिसिंग हिम, बस, ठीक है। और ये मान लो लड़की होती कि मुझे उस लड़की की याद आ रही थी तो आई वॉज मिसिंग हर बोल देते हिम की जगह, इजी है ये। वो किसे प्यार करता है, हुम डज ही लव। वो घर किसका है, हुज इज दैट हाउस या फिर होम। तुम्हें डांट पड़ेगी, you will be scolded. Scolded यानी होता है स्कोल्ड करना यानी डांट पड़ना, स्कोल्ड को बोलते हैं गाली देना, डांट पड़ना, हम स्कोल्डेड का यूज़ करते हैं। यू विल बी स्कोल्डेड। अपना कमरा साफ करो, clear your room please, please नहीं लिखा हुआ है, कृपया अपना कमरा साफ करो तो हम बोलते हैं क्लीन योर रूम प्लीज़। केवल अपना कमरा साफ करो तो हम बोलेंगे क्लीन योर रूम, बस प्लीज़ को अपने तरफ से जोड़ दिए। क्या आपने खाना खाया, did you eat the food. अपने नाखून मत चबाओ, डोंट बाइट योर नेल, तो बाइट यानी चबाना, नेल्स यानी नाखून।
मुझे गुस्सा मत दिलाओ, don't make me angry. ये तो आपने मूवी वगैरह में सुना होगा, don't make me angry. Make यानी बनाना होता है, लेकिन कुछ चीज़ करने के लिए हम मेक का यूज़ करते हैं। तो डोंट हम नॉर्मल मुझे गुस्सा मत दिलाओ, don't make me angry ऐसे यूज़ करेंगे। भगवान जाने वो कैसा है, गॉड नोस, भगवान जानता है, हु ही इज़, वो कैसा है, कौन है। वो मुझे बर्गर खिलाता है, ही गेट्स मी बर्गर, दिलाता है, खिलाता है, गेट्स मी। वो मुझे रुला रहा है, he is making me weep या he is making me cry, आप दोनों का यूज़ कर सकते हैं। वो प्रशंसा के लायक है, तारीफ़ के काबिल है, he is praiseworthy. Praiseworthy यानी होता है तारीफ़ें, है ना, तारीफ़े काबिल बोलते हैं ना, वो होता है प्रेज वर्दी। उसने नीचे की ओर देखा, ही लुक्ड डाउनवर्ड, डाउनवर्ड्स यानी नीचे की ओर, ऊपर की ओर को अपवर्ड्स बोलते हैं, लुक्ड यानी देखा। वो घर पर होना चाहिए, he should be at home, तो कुछ चीज़ करना चाहिए, होना चाहिए तो शुड बी। तुम्हें इंग्लिश सीखनी चाहिए, है ना, यू इंग्लिश सीखनी चाहिए तो you should learn English, you should learn English. तुम्हारा भाई कैसा है, हाउ इज योर ब्रदर। उसके बाद देखते हैं, कितना समय हो गया है, how long has it been. मैं तुमसे बेहतर हूँ, I am better than you. तो किसी से कंपेयर करें देन का यूज़ करते हैं, मैं उससे बेहतर हूँ। अब यहीं पे होता कि मैं रामू से बेहतर हूँ तो I am better than Ramu, ठीक है। मैं अपने पापा से बेहतर हूँ तो I am better than my father, ऐसे यूज़ होता। क्लियर है। उसका देखिए, मुझे भूख लग रही है, I am feeling appetite. Appetite यानी होता है भूख लगना को हम एपेटाइट बोलते हैं, या I am feeling hungry भी बोल सकते हैं। यहाँ पे ये, ये यूज़ नहीं करेंगे तो I am feeling hungry, ठीक है। अब यहाँ पे क्या करेंगे, हंग्री का यूज़ करेंगे। अब उसके बाद देखते हैं, मेरा सिर चकरा रहा है, I am feeling, यहाँ पे होता है जीडी, तो ये जीडी यानी क्या होता है, सिर चकराना, उसे हम जीडी कहते हैं, ठीक है। अब देखिए, मैं उसे खिला रहा हूँ, I am making him eat. मैं ऑफिस में नहीं हूँ, I am not in office. मैं घर में नहीं हूँ, I am not in home. मैं सभी को खिला रहा हूँ, I am serving all. मैं तुमसे लंबा हूँ, I am taller than you. तो यहाँ पे कंपेयर कर रहे हैं तुमसे उससे, फिर वही वाला, मैं, अ, अपने भाई से लंबा हूँ तो I am taller than my brother, ऐसे यूज़ हो जाता। मुझे कुछ कहना है, I have to say something, तो कुछ चीज़ करना है तो हम हैव टू का यूज़ करते हैं, आपको बताया था। तो I have to say something, something यानी कुछ, से यानी कहना। मैंने राम से ये सुना, I heard it from Ram, I heard it, it यानी इसे, हर्ड यानी सुना, पास्ट टेंस, हियर यानी सुनना होता है। क्या आप हमसे सहमत हैं, do you agree with us, do you agree with us, us यानी हमसे, अग्री यानी सहमत।
क्या तुम्हारे पास पेन है? Do you have a pen. अब यहाँ पे होता है मेरे पास पेन है तो आई हैव अ पेन. क्या तुम्हारे पास पेन है तो do you have a pen, लेकिन हैव का यूज हुआ आपने देखा, डू का यूज करते हैं। रोने की हिम्मत भी मत करना, don't dare to cry, don't dare to cry. कुछ खाने के लिए ले लो, get something to eat, get something. उसने मोमबत्ती बुझाई, he blew out the candle. Blew out यानी होता है ऐसे फूंक मार के बुझाना, ब्लू आउट ऐसे बोलते हैं, ठीक है। ब्लो यानी फूकना होता है, उसी प्रकार से। उसने खाना खा लिया था, he had eaten the food. ये आपका पास्ट परफेक्ट टेंस का सेंटेंस है, है ना। लिया था, दिया था, तो हम हैड के साथ ईट का थर्ड फॉर्म ईटन लगाए हैं, क्योंकि तीन फॉर्म होता है आपको पता है, ऐसे ईट, एट और ईटन। तो हम ये थर्ड फॉर्म को यूज़ करते हैं किसके साथ, हैड के साथ। आगे बढ़ते हैं उसके बाद, उसकी एक आंख खराब है, he is blind of one eye, यानी एक आंख से अंधा है, एक आंख खराब है, तो हम ऐसे यूज़ करते हैं। वो भावुक हो रहा है, he is getting emotional, getting emotional. वह आठ बजे उठता है, he wakes up at eight o'clock, wakes up, तो यहाँ पर भी एस ए एस लगा है क्योंकि आप देख रहे हैं ता है ती है, तो हम एस ए एस लगाते हैं यदि ही सी ईट हो तो। यहाँ पे होता मैं आठ बजे उठता हूँ, आई वेक अप हो जाता, वहाँ पे ऐसे नहीं लगता, I wake up at eight o'clock ऐसे हो जाता, यहाँ पे आई you we दे होता था। वह मेरे साथ पढ़ता था, he was my class fellow, वह मेरा क्लास फेलो था, ऐसे, ठीक है। उसके पापा पिए हुए थे, his father was drunk. Drunk यानी वो जो शराब पिए रहते हैं उसे ड्रंक कहते हैं। आप कितनी दूर जा सकते हो, how far can you go, far यानी दूर, हाउ यानी कितनी, कैन यानी सकते हो, यू यानी आप, गो यानी जाना, कितनी दूर जा सकते हो। राम कब कब खेलता है, how often does Ram play, often है ना, तो हम अक्सर के लिए ऑफन का यूज़ करते हैं। कब कब खेलता है, तो हम वहाँ पे नॉर्मली जब पूछते हैं कब कब खेलते हैं, तो हाउ ऑफन, कब कब, डज राम प्ले। बहुत सारे ऐसे सेंटेंस जिसके लिए हम इस प्रकार का यूज़ करते हैं, नॉर्मली उसका वर्ड टू वर्ड मीनिंग नहीं निकालते हैं। देखिए ऐसे, मेरी हंसी छूट गई, आई कुडंट होल्ड लाफिंग। अब इसका मतलब क्या है, मैं हंसी नहीं रोक पा रहा था, है ना, कुडंट होल्ड नहीं रोक सक रहा था, होल्ड यानी रोकना है ना, पकड़ना, लाफिंग यानी हंसना, मैं हंसी नहीं रोक पा रहा था। लेकिन यहाँ पे देखिए मेरी हंसी छूट गई, तो भाई इसका फीलिंग वही है, लेकिन एक्चुअल इसका मीनिंग क्या है, आई कुडंट होल्ड लाफिंग यानी मैं हंसी नहीं रोक पा रहा था, ऐसे है उसका मतलब। लेकिन इसके लिए भी यही यूज़ कर सकते हो। मैं अपनी अनुमति देता हूँ, I give my consent, consent यानी होता है अनुमति देना, रजामंदी देना। मैं कभी गाना नहीं गाता, I never sing a song, never यानी कभी नहीं, है ना, तो हम यूज़ करते हैं। मैंने ऐसा कभी नहीं सोचा, आई नेवर कभी नहीं, थॉट सो, सो यानी ऐसा वैसा।
मैं भीड़ के बीच में था, I was amongst the crowd. Amongst यानी बहुत सारी भीड़ है तो हम अमंग्स का यूज़ करते हैं। दो लोगों के बीच में है तो हम बिटवीन का यूज़ करते हैं, और कुछ लोगों के बीच में है तो हम अमंग का यूज़ करते हैं। बहुत सारे लोगों के बीच में तो अमंग्स्ट का यूज़ करते हैं। तो मैं भीड़ के बीच में था, I was amongst the crowd, है ना। मैं दो लोगों के बीच में था तो वहाँ पे क्या था, बिटवीन द टू पर्सन, ऐसे हो जाता। मैं नौ बजे तक काम करूँगा, I will work till nine. मैं पेन से लिखूंगा, I will write with a pen, ये तो ईजी, आई विल राइट मैं लिखूंगा, फ्यूचर टेंस है। काश मैं घर जा पाता, आई विश, यानी काश को हम आई विश बोलते हैं। I could go home, I could कुछ कर सकता, जा पाता, खा पा, I could का यूज़ करते हैं। काश मेरे पास पैसे होते, I wish I had money, पैसे होते, है ना, पैसे होते तो पास्ट टेंस है तो हम हैड का यूज़ कर रहे हैं। काश मेरे पास पैसे हैं तो हम वहाँ पे हैव का यूज़ करते हैं, आपको पता है आई के साथ। मैं बैंक में काम करता हूँ, I work in a bank. अब आप जहाँ काम करते हो आई वर्क इन अ, उस जगह का नाम ले देंगे आप। इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, it doesn't matter, doesn't matter. हम टैक्सी कर लेंगे, we will hire a taxi या फिर कैब, कैब को भी टैक्सी कहते हैं, ध्यान देंगे। उसके पास क्या है, what all does he have. आपका यहाँ कैसे आना हुआ, what brings you here. तुमने उसे क्या बताया, what did you tell him. वहाँ क्या चल रहा है, what is going on there, what is going on यानी क्या चल रहा है। अब वहाँ पूछ दिया तो देयर लगा दिए। तुम्हारा बर्थडे कब है, व्हेन इज योर बर्थडे। तुम्हारे बाईं ओर कौन है, who is left to you. Dehradun कौन जाएगा, who will go to Dehradun. तुम निराश क्यों हो, why are you disappointed. Disappointed यानी होता है निराश होना। उसने जॉब क्यों छोड़ी, why did he quit the job. Quit यानी छोड़ना, ठीक है, क्वाइट नहीं, क्वाइट यानी ई लगा रहता है, चुपचाप रहना क्वाइट बोलते हैं, क्विट यानी छोड़ना, बोलते हैं आई क्विट, मैं छोड़ रहा हूँ ऐसे। उसे यह क्यों दिया गया, why was he given this. बच्चे किसके साथ है, विथ हुम आर चिल्ड्रन। तुम कहाँ कुछ कहती हो, you hardly ever speak. Hardly यानी बहुत मुश्किल से कुछ बोलती हो, उसी को ऐसे बोल कहाँ कुछ बोलती हो, बड़े मुश्किल से बोलती हो, तो हम हार्डली का यूज़ करते हैं। कोई काम बहुत मुश्किल से होता है तो हार्डली। तुम घर के अंदर थे, you were inside the house. Aman चार लोगों के बीच है, Aman is among four people. देखिए यहाँ पे अमंग, अमंग्स ने लिखा हुआ है क्योंकि बहुत सारे और भीड़ भीड़ होती है तो अमंग, वहाँ पे अमंग का यूज़ करते हैं, ठीक है। लेकिन दो लोग के बीच में होता तो Aman is between two people ऐसे यूज़ करते हैं। बालों में तेल लगा लो, apply oil on hair. Apply oil यानी अप्लाई करना, तेल लगाना।
क्या वो उसे हंसा सका? Could he make her laugh. क्या मैं क्रिकेट खेलता हूँ? Do I play cricket. तो देखिए आई है तो प्ले का यूज़ किए गए, वैसे भी इंट्रोगेटिव बनाते हैं तो एस एस नहीं लगाते हैं। क्या सीता वहाँ बैठती है? डज सीता सिट देयर. तो देखिए यहाँ पे सिट का यूज़ किया हम लोग, सिट से नहीं बोल रहे हैं, ठीक है। किसी दोस्त को मत छोड़ो, don't leave any friend. Pencil से मत लिखो, don't write with a pencil. क्या आप दिल्ली गए हो? Have you gone to Delhi. वो बेहोश हो गया है, he has become unconscious. Unconscious मतलब होता है बेहोश हो जाना, होश में नहीं रहना। समय किसी का इंतजार नहीं करता, टाइम वेट्स फॉर नन। हमने वाकई में ज़िंदगी जी, है ना, जी, we real lived life, really lived life, really यानी सचमुच में, वाकई में। तुम क्या ढूंढ रहे हो? What are you looking for. Looking for यानी फॉर यानी कुछ चीज़ ढूंढना, देखना। आखिर चल क्या रहा है? What exactly is going on, exactly. तुम वापस कब आ रहे हो? When are you coming back. मैं आपके पास कब आऊँगा? When will I come to you. तुम कल कहाँ जाओगी? Where will you go tomorrow. Will, क्योंकि जाओगी के यूज़ हो तो विल का यूज़ किया। वेयर यानी कहाँ, टुमारो यानी कल, आने वाले कल को टुमारो बोलते हैं और बीता हुआ कल को हम यस्टरडे बोलते हैं। राम उसे क्यों जाने दे? Why does Ram let him go. कुछ करने दे तो लेट हिम का यूज़ करते हैं। तुम अंदर क्यों नहीं आते? Why don't you come in. आप मुझे दुखी कर रहे हैं, you are making me sad, making me sad. आप मुझसे ज़्यादा बुरे हैं, you are worse than me. Worse यानी बुरे से भी बुरा, बहुत बुरे को हम वर्स कहते हैं, ठीक है। तुम्हें तो खांसी हो गई है, you have got cough. Cough पढ़े, कॉग नहीं पढ़े, कफ, खांसी को कफ बोलते हैं। कुछ भी हो सकता था, एनीथिंग कुड हैव हैपन्ड। अपनी कमीज के बटन बंद कर लो, button up your shirt, button up यानी बटन लगाना। बच्चे पढ़ने नहीं देते, चिल्ड्रन डोंट लेट स्टडी। क्या उसने तुम्हें आने दिया? Did he let you come. घुटने के बल मत चलो, don't drag your knees. Drag यानी होता है घसीटना या उसके बल चलना, तो हम ड्रैग का यूज़ करते हैं। ठंडी चीज़ें मत खाओ, don't take chilled eatable. Chilled यानी बहुत ठंडी, चिल्ड बोलते हैं। बच्चों को तंग मत करो, don't tease the children. Tease यानी किसी को तंग करना, चिढ़ाने को टीज बोलते हैं। मुझे थोड़ा थोड़ा करके खिलाओ, feed me bit by bit, थोड़ा थोड़ा, बिट बाय बिट। वो घर से नहीं आया है, he has not come from home. ये आपका प्रेजेंट परफेक्ट टेंस का सेंटेंस है कि इंट्रोगेटिव है, sorry negative sentence. He has not, क्योंकि हैज़ का नॉट लगा है। उसकी जान में जान आई, he heaved a sigh of relief.
वो बहुत दूर से आ रहा है, he is coming from afar. Afar अलग अलग है, अफार है ना बहुत दूर, अफार। वो अक्सर मुझे जाने देता है, he often lets me go. तो देखिए यहाँ तक कि आज का हमारी स्पोकन इंग्लिश की क्लास इंपॉर्टेंट जो भी सेंटेंस थे वो कंप्लीट हो गया है। तो बताएंगे अच्छी क्लास कैसे लगी, बहुत सारी चीज़ें ऐसे जो आपको समझ आई हो, बहुत सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें, इसका पीडीएफ आपको प्रोवाइड कर दूंगा। अभी तो खैर बहुत सारी चीज़ें भूल गए होंगे, जब आप पीडीएफ में बार बार ये चीज़ को आप बोलते हैं, बार सी बार बोल, तुम्हारे पास क्या पेन है, पेन की जगह आप बहुत सारी अलग अलग चीज़ यूज़ कर, मोबाइल यूज़ कर सकते हो, शूज़ यूज़ कर सकते हो, वॉच यूज़ कर सकते हो, और do you have के साथ उसे लगा दीजिए। तो ये ज़रूरी नहीं कि आप पेन को ही ऐसे पूछोगे क्या तुम्हारे पास जो भी चीज़ है, तो आप पेन को हटा के उस चीज़ का नाम बोल दीजिए। तो इससे क्या होगा, आप इस प्रकार के एक सेंटेंस से बहुत सारे सेंटेंसेस बना सकते हो और बोल सकते हो। ठीक है, यहाँ पे रोने की हिम्मत भी मत करना, डोंट डेयर टू क्राई। यहाँ पे बोलेंगे कि लड़ने की हिम्मत मत करो तो डोंट डेयर टू फाइट। ठीक है, नाचने की हिम्मत मत करो तो डोंट डेयर टू डांस। तो हम ऐसे बहुत सारे सेंटेंसेस और भी बना सकते हैं, जरूरी नहीं कि एक सेंटेंस है तो आप इसी को रटना है, आप इससे कई सेंटेंसेस बना सकते हो बिल्कुल इसी प्रकार से। क्लियर है? तो आज की क्लास थोड़ी पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करेंगे, शेयर करेंगे। इसका पीडीएफ आपको प्रोवाइड कर दूंगा मैं, जो कि टेलीग्राम में है, टेलीग्राम का लिंक नीचे है, नहीं मिलेगा तो टेलीग्राम में vishnu atp सर्च कर लीजिए, आपको वहाँ पे मिल जाएगा। vishnu ATP का पेज फॉलो कर लीजिए। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद, आपका दिन शुभ रहे।